Welcome back to the channel guys. आज हम लोग बात करेंगे India और China के बीच में रिसेंटली एक एग्रीमेंट साइन हुआ है जो हमारे एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर जयशंकर जी ने अनाउंस किया है। और इस एग्रीमेंट के अनुसार आगे जाके India और China के बीच में जो एलएसी है, मतलब लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल, जहां हम लोग के और China के बीच में बहुत सारा टेंशन्स ग्रो कर रहा था, उस एरिया में आगे India के तरफ से और China के तरफ से जो पेट्रोलिंग होगा उसको लेके एक एग्रीमेंट हो गया है। तो हम लोग उम्मीद कर सकते हैं कि आगे जाके India और China के बीच में जो टेंशन ग्रो करता था, बीच-बीच में हम लोग देखें कि बहुत बार बहुत जगह में बहुत सारा प्रॉब्लम क्रिएट हुआ, वो प्रॉब्लम हम लोगों को आगे देखने को नहीं मिलेगा। नो डाउट ये जो एग्रीमेंट है ये आज के डेट में one of the most important geopolitical movement है between this two countries. On the other side अगर देखें दुनिया के जो अदर कंट्रीज है वो लोग अपना तरफ से इस एग्रीमेंट को लेकर डिफरेंट टाइप ऑफ व्यू रख रहे हैं। प्रेजेंटली अगर हम लोग वेस्ट को देखें तो उसका जो व्यू है, ऑन the other side अगर हम लोग रशिया को देखें उसका व्यू कंप्लीटली 180 डिग्री ऑपोजिट है। तो नो डाउट ये जो एग्रीमेंट साइन हुआ है इसको लेके बहुत सारा क्वेश्चन हमारे दिमाग में ऑब्वियसली घूम रहा है। पहला जो क्वेश्चन है कि भाई ऐसा कैसे पॉसिबल हो गया, क्योंकि हम लोग को बहुत दिन से पता था कि China और India के बीच में डिफरेंट टाइम में डिफरेंट टाइप से बात चल रहा था। China का टीम साथ ही साथ India के टीम में बहुत बार मीटिंग हुआ, मगर ये सारे मीटिंग्स में कोई भी एग्जैक्टली कोई रिजल्ट नहीं आ रहा था। कभी-कभी हम लोग को सुनने को मिल रहा था कि भाई 60% हो गया, बाद 70% हो गया, 80% हो गया, मगर कभी भी इसका जो टोटल आउटपुट है ये 100% नहीं मिला। तो अचानक से क्या हुआ, China ये सब मान गया, ऑलरेडी India की तरफ से भी ये सब कुछ माना गया और आगे जाके ये एग्रीमेंट भी साइन हो गया। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, एग्जैक्टली ये एग्रीमेंट करने के पीछे सबसे बड़ा हाथ किसका है या फिर कौन सा कंट्री का है। हम लोग को पता है कि India और China का रिलेशन अगर आज से पहले देखे कभी भी अच्छा नहीं था। ऑन the other side हम लोग को ये भी पता है कि geopolitics में कोई भी परमानेंट दोस्त या फिर कोई भी परमानेंट दुश्मन ही नहीं होता। तो नो डाउट ये जो India और China के बीच में ये जो टेंशन रिमूव करने के लिए ये जो एग्रीमेंट किया गया है इसमें सबसे बड़ा हाथ किसका है। थर्ड जो क्वेश्चन है कि भाई China अचानक से इतना शरीफ कैसे हो गया, क्योंकि अगर हम लोग पास्ट में देखें इतना दिन से एलएसी को लेके इतना प्रॉब्लम चल रहा है India China के बीच में, और हम लोग कभी उम्मीद भी नहीं किए थे कि भाई China इतना जल्दी अचानक से इतना शरीफ हो जाएगा। तो इसके पीछे एग्जैक्ट रीजन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन मतलब फोर्थ जो क्वेश्चन है कि what about waste. हम लोग को पता है कि नो डाउट वेस्ट ये एग्रीमेंट से खुश नहीं होगा, आगे जाके उन लोग का क्या रिएक्शन है या फिर उन लोग क्या सोचते हैं ये एग्रीमेंट को लेके। फिफ्थ क्वेश्चन है कि इस एग्रीमेंट से कौन कौन सा कंट्री है जिन लोगों का प्रॉफिट होगा, ऑन the other side कौन कौन सा कंट्री है जिन लोगों का लॉस होगा। क्या आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि ये एग्रीमेंट का जो इफेक्ट होगा इन फ्यूचर उसमें एग्जैक्टली क्या देखने को मिलेगा। और सिक्स्थ क्वेश्चन है कि ये जो एग्रीमेंट हुआ है साइन ये कितना दिन तक टिकेगा, क्योंकि हम लोग को पता है कि चाइनीज कुछ भी सामान अगर आप खरीद लेते हैं उसमें वारंटी जो है वो एग्जैक्टली कितना दिन तक वैलिड रहता है हम लोग को पता नहीं। एक बार अगर ख़राब हो जाता है तो आगे जाके फिर से ठीक भी नहीं होता। क्या ये एग्रीमेंट चाइनीज सामानों के तरह ही बिहेव करेगा या फिर ये एग्रीमेंट लॉन्ग टर्म टिकेगा या फिर ये एग्रीमेंट में हम लोग को क्वालिटी देखने को मिलेगा जो कि बहुत साल रहेगा। तो चलिए एक एक करके सारा जो क्वेश्चन है इन लोगों का आंसर को ढूंढने का कोशिश करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन फर्स्ट, हम लोग का जो पहला क्वेश्चन था कि ये एग्रीमेंट कैसे पॉसिबल हुआ India और China के बीच में। हम लोग को पता है कि एलएसी में बहुत सारा प्रॉब्लम हुआ था India और China के बीच में। डिफरेंट टाइम में अगर हम लोग देखें, China जिन कंट्री के साथ बॉर्डर शेयर करते हैं, हर कंट्री के साथ China का कुछ ना कुछ प्रॉब्लम लगा ही रहता है। नो डाउट India भी इनमें से एक है और India के साथ भी China का प्रॉब्लम है। आज के डेट में अगर हम लोग अरुणाचल प्रदेश में देखें या फिर लद्दाख में देखें, सॉरी आज के नहीं, पहले अगर हम लोग अरुणाचल प्रदेश में देखें या फिर लद्दाख में देखें, कुछ ना कुछ होता ही रहता था। On the other side China अपने तरफ से जो बॉर्डर एरिया है उस एरिया में अपने तरफ से इंफ्रास्ट्रक्चर ग्रो कर रहा था, जिसके जवाब में India भी अपने तरफ से इंफ्रास्ट्रक्चर ग्रो करना स्टार्ट कर दिया। इसको लेकर बहुत सारा प्रॉब्लम इतना साल से चलता आ रहा है। फिर बीच में देखें हम लोग कि ये जो प्रॉब्लम है ये ठंडा पड़ गया था, एग्जैक्टली ठंडा नहीं पड़ा था, दोनों कंट्री के बीच में बायलैटरल टॉक्स हो रहा था। दोनों कंट्री के जो टीम्स है वो लोग अपने तरफ से जा रहे थे, डिफरेंट टाइप में डिफरेंट लोकेशन में वो लोग अपने तरफ से मीटिंग कर रहे थे, मगर एग्जैक्टली कोई रिजल्ट हम लोग को देखने को नहीं मिलता था। हम लोग को पता चलता है कभी news के माध्यम से कि भाई India और China के बीच में जो प्रॉब्लम है वो लगभग सॉल्व होके होने वाला है, ऑलरेडी 50% हुआ है, 60% हुआ है, 70% हुआ है। तो ऐसा ऐसा हम लोग को डिफरेंट टाइम में डिफरेंट अपडेट्स न्यूज़ चैनल के माध्यम से हम लोग को पता चलता था। मगर कभी भी हम लोग को ये सुनने को मिला नहीं कि भाई दोनों कंट्री के बीच में कोई एग्रीमेंट हुआ, ये जो प्रॉब्लम है ये रिजॉल्व हो जाएगा, आगे जाके दोनों कंट्री अपनी तरफ से जो पेट्रोलिंग करेगा उसको लेके एग्जैक्टली 2020 में जो कंडीशन था उस कंडीशन में हम लोग वापस चल जाएंगे। मतलब China के साथ हम लोग को एलएसी को लेकर कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ। ये सब जो एग्जैक्टली हम लोग सुनने चाहते थे इतना सालों से, ये हम लोग को सुनने को नहीं मिला। और अचानक से जब अभी के ब्रिक्स शुरू हो रहा है, ब्रिक्स से पहले ही ये एग्रीमेंट को पब्लिक किया गया और जयशंकर साहब हम लोग के एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर ने ये कहा कि भाई China के साथ हम लोग का एग्रीमेंट हो गया। तो नो डाउट ये पॉसिबल कैसे हुआ, इसके पीछे एग्जैक्टली रीजन क्या है। इसके पीछे अगर रीजन बोलने जाऊंगा तो मुझे सेकंड क्वेश्चन का जो आंसर है वो भी इंक्लूड करना पड़ेगा। हम लोग का जो सेकंड क्वेश्चन था वो था कि ये एग्रीमेंट होने के पीछे सबसे बड़ा हाथ किसका है। नो डाउट ये एग्रीमेंट होने के पीछे सबसे बड़ा जो हाथ है वो है आपका रशिया का और रशिया के पुतिन का। आज के डेट में अगर China से पूछे या फिर India से पूछे, कोई भी ये बात को ऑफिशियली नहीं मानेगा, क्योंकि कोई भी नहीं चाहता है कि ये बात सामने आए। ऑन the other side अगर देखा जाए, हम लोगों को कुछ दिन पहले ही पता चला था कि अजीत डोभाल साहब हम लोग के जो एनएसए है वो पुतिन के पास ट्रैवल कर रहे थे रशिया में। उसी टाइम में China के जो एनएसए वो भी रशिया में ट्रैवल कर रहे थे। दोनों में बहुत सारा मीटिंग्स हुआ, बात हुआ और आगे जाके हम लोग को ये डेवलपमेंट देखने को मिला। मगर इसके पीछे एग्जैक्टली पुतिन का क्या इन्फ्लुएंस है और पुतिन को क्या जरूरत है India और China के बीच में ये जो प्रॉब्लम है इसको रिजॉल्व करना। आज के डेट में अगर हम लोग देखें, वेस्ट जो है ये कंप्लीटली अगेंस्ट रशिया और China हो गया है, साथ ही साथ ईरान।
हम लोग ईरान को अभी अलग से रखते हैं क्योंकि ईरान से जो मेजर इशू है वो आपका इसराइल का है। ऑन द अदर साइड अगर देखें China से जो मेजर इशू है वो आपका यूएस का है और रशिया से भी जो मेजर इशू है वो भी आपका यूएस का है। तो इसीलिए China और रशिया दोस्त हो गए, मतलब दुश्मन का दुश्मन जो है वो हमारे दोस्त है, यही कॉन्सेप्ट में चल रहा है। तो पुतिन को आज के डेट में ये बहुत ही अच्छी तरह से पता है कि अगर वेस्ट के खिलाफ हम लोग को इकट्ठा होना है, हम लोग को खड़ा होना है, तो हम लोग को ऐसा एक कंट्री चाहिए जो हम लोग को हमेशा सपोर्ट करे, हम लोग के साथ लॉन्ग टर्म रिलेशन हो। ऑन द अदर साइड हम लोगों के जो टीम है, मतलब अगर हम लोग रशिया और China के टीम में India को अगर हम लोग जुड़ना चाहते हैं तो नो डाउट कोई भी प्रॉब्लम India के साथ कोई भी कंट्री का नहीं हो। सबसे मेजर जो प्रॉब्लम था India का वो है आपका China के साथ, और इसीलिए पुतिन ने हो सकता है कि अपने तरफ से China के साथ भी बात किया है, जिनपिंग के साथ, ऑन द अदर साइड हमारे मोदी जी के साथ भी बात किया है। पुतिन चाहता है कि भाई India China के बीच में ये जो प्रॉब्लम है इसको रिजॉल्व करो आप लोग, ये जो एलएसी को लेके जो प्रॉब्लम है ये आप लोग रिजॉल्व कर लो और आगे जाके आप लोग इकट्ठा रहो। आगे जाके हो सकता है कि पुतिन का एक्सपेक्टेशन है India वेस्ट के खिलाफ China और रशिया के साथ खड़ा हो, मगर India ये करेगा या नहीं करेगा ये कम्प्लीटली हम लोग को पता ही है। जैसे कि हम लोग को पता ही है India हमेशा अपना जो नेशनल इंटरेस्ट है उसमें ही इंटरेस्टेड है और आगे जाके India ऐसा कोई स्टैंड लेगा या नहीं लेगा वो तो आपको टाइम ही प्रूफ कर देगा। तो जो भी हो, एक अच्छा चीज़ हुआ कि भाई China के साथ India का ये जो एग्रीमेंट है जिससे आगे जाके India China के बीच में जो टेंशन है ये और ज़्यादा नहीं बढ़ेगा। तो अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे कि भाई China इतना शरीफ कैसे हो गया अचानक से। अगर हम लोग लॉन्ग टर्म में देखें China कभी शरीफ था ही नहीं, China कभी शरीफ है भी नहीं और China इन फ्यूचर शरीफ नहीं रहेगा। तो ये हम लोग को पता ही है क्योंकि चाइनीज़ कुछ सामानों का जैसे हम लोग को वारंटी नहीं मिलता, कभी भी ख़राब हो सकता है, हो सकता है कि लो कॉस्ट है मगर एग्जैक्टली हम लोग को कभी वारंटी नहीं मिलता। China कंट्री भी अगर आप देखें लॉन्ग टर्म में तो ऐसे ही थोड़ा बहुत बिहेव कर लेता है। तो नो डाउट अभी China हम लोग के साथ शरीफ है, चाइनीज़ सामान जो है अभी India में काम कर रहे हैं, तो चलिए बहुत अच्छी बात है। मगर China एग्जैक्टली अचानक से ये जो 180 डिग्री टर्न है ये कैसे लिया? अगर प्रेजेंटली हम लोग जो सिचुएशन है China का, China का इकोनॉमी जो है वो सफ़र कर रहा है। हम लोग को पता है China में बैंकिंग सेक्टर में इशू है, रियल एस्टेट सेक्टर में इशू है, इकोनॉमिक ग्रोथ जो है वो बहुत ही मतलब कम है। इसके अलावा भी अगर हम लोग देखें China का मेजर जो टेंशन अभी चल रहा है वो है आपका ताइवान के साथ, China को ताइवान के साथ लड़ाई करना है। इसके अलावा यूएस तो हमेशा ही China के अगेंस्ट में था। On the other side China के सपोर्ट में आज के डेट में अगर देखें बहुत सारा कंट्री नहीं है बट लिमिटेड कंट्री है, जिसमें एक है आपका रशिया, दूसरा है आपका ईरान। और China कभी भी नहीं चाहेगा जो मेजर प्रॉब्लम है, क्योंकि आज के डेट में अगर हम लोग ये जो एग्रीमेंट है इससे पहले भी अगर हम लोग देखें India के साथ China का प्रॉब्लम ऑब्वियसली हमेशा रहा है, मगर उस लेवल पे नहीं रहा कि दोनों कंट्री में जंग हो जाए। जब हुआ था पास्ट में वो हुआ था, उसके बाद से अभी जो कंडीशन है एग्जैक्टली कोनो कोई भी कंट्री अपने तरफ से वार में कनेक्टेड होना नहीं चाहेगा, क्योंकि हर कंट्री को पता है कि वार में अगर कनेक्टेड होगा, जो डेवलपमेंट हुआ है इकोनॉमी का, चाहे आप चाइनीज इकोनॉमी को ले लीजिए या फिर इंडियन इकोनॉमी को ले लीजिए, ये फिर से पीछे चला जाएगा।
तो मेजर जो China को अभी प्रॉब्लम है वो है आपका ताइवान के साथ, साथ ही साथ यूएस के साथ। On the other side China कभी भी नहीं चाहेगा कि एक ऐसा कंट्री जो ग्रो कर रहा है वो आगे जाके वेस्ट के साथ जुड़ के China के अगेंस्ट में खड़ा हो। तो इससे अच्छा है कि China जो अपना जो प्रॉब्लम है India के साथ वो अगर रिजॉल्व कर लेता है, on the other side Russia का भी प्रेशर है, अगर China ये अपना जो प्रॉब्लम है इसको रिजॉल्व कर लेता है तो नो डाउट ये one of the easiest solution होगा। China कभी भी नहीं चाहेगा आने वाले पाँच साल में एटलीस्ट India के साथ कुछ प्रॉब्लम हो। On the other side China का जो मेजर प्रॉब्लम है जैसे कि ताइवान हो, यूएस हो, China चाहेगा कि भाई हम लोग India के साथ अच्छे रहते हैं और India को हम लोग बोलते हैं कि भाई हम लोग के सपोर्ट में रहो अगेंस्ट दिस कंट्रीज। आगे जाके India क्या स्टैंड लेगा ये एक अलग चैप्टर है, अगर आप चाहे तो आप बोल कमेंट कर सकते हैं, मैं आप लोगों के लिए अलग से वीडियो बना दूंगा। मगर प्रेजेंटली China को जो ज़रूरत है, China को चाहिए सपोर्ट। रशिया का जैसा सपोर्ट है, ईरान का जैसा सपोर्ट है, China को और भी कंट्रीज का सपोर्ट चाहिए टू स्टैंड अगेंस्ट वेस्ट। तो नो डाउट आज के डेट में देखा जाए इसीलिए ही China ने अपने तरफ से ये जो शॉर्ट टर्म चेंज है ये किया है और हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि ये जो चेंजेस है ये टेम्प्रेरी चेंजेस है। लॉन्ग टर्म में अगर देखें आज से दस बारह साल या फिर दस बीस साल बाद देखें तो हो सकता है कि China का और India का जो रिलेशन है वो फिर से कुछ ऊपर नीचे हो जाए। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे कि ये जो एग्रीमेंट हुआ है इससे कौन कौन कंट्री का फायदा है और कौन कौन कंट्री का लॉस है। नो डाउट सबसे ज़्यादा जो फ़ायदा है जो कंट्री का वो है आपका China, क्योंकि China को अभी India के बारे में सोचना नहीं है, China को सोचना है दूसरा अदर कंट्रीज जैसे ताइवान, यूएस। वैसे मैं आपके साथ बोल रहा था। ऑन द अदर साइड सबसे ज़्यादा जो फ़ायदा है रशिया का, रशिया को ब्रिक्स में एक अच्छा पार्टनर मिल गया। आगे जाके रशिया को ब्रिक्स में, रशिया हमेशा चाहेगा कि भाई ब्रिक्स में India का जो पार्टिसिपेशन हो ये और भी ज़्यादा हो, जो हम लोग को अभी देखने को मिला गया। हमारे मोदी जी जो है वो अभी रशिया गए हैं ब्रिक्स में, तो आगे क्या होगा अपडेट मैं आप लोगों के लिए अलग से वीडियो बना दूंगा। On the other side Russia कभी भी नहीं चाहेगा India जैसा कंट्री ब्रिक्स में ज़्यादा इंटरेस्ट शो ना करके जी सेवन में ज़्यादा इंटरेस्ट शो करे। प्रेजेंटली हम लोग देखें कनाडा का जो एग्जैक्टली रवैया है India की तरफ ये क्या है, तो रशिया हमेशा चाहेगा कि अगर ऐसे ही रवैया रहता है तो आगे जाके India हम लोगों के साथ आए। On the other side Russia, China और India मिलके एक साथ फोटो खींचा है, एग्जैक्टली कंट्री नहीं मतलब पुतिन, जिनपिंग और मोदी जी एक साथ फोटो खींचा है। आज के डेट में अगर देखें दुनिया का वर्ल्ड ऑल ओवर वर्ल्ड में जो प्रेस है वो हर कोई वेट किया है कि भाई ब्रिक्स में कब हम लोग को जाके ये फोटो देखने को मिलेगा। तो इसके वजह से हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि country like Russia, country like China का ऑब्वियसली प्रॉफिट है। आगे देखा जाए तो India का भी प्रॉफिट है। India को एक अच्छा पड़ोसी, एग्जैक्टली अच्छा नहीं मतलब टेम्प्ररी अच्छा पड़ोसी जो है वो मिल जाएगा, क्योंकि कुछ दिन के लिए ये जो बॉर्डर एरिया में जो प्रॉब्लम था वो India को झेलना नहीं पड़ेगा, कुछ सालों के लिए हो सकता है। और अगर China ठीक रहा तो India कभी भी China को छेड़ने नहीं जाएगा, India अपने तरफ से रहेगा ठीक से, तो आप भी ठीक से रहो, हम लोग भी ठीक से रहेंगे।
ऑन द अदर साइड अगर देखा जाए कौन कौन कंट्री का लॉसेस है, तो सबसे मेजर जो लॉस है वो है वेस्ट का, क्योंकि वेस्ट कभी भी नहीं चाहेगा अपना जी सेवन का पावर रिड्यूस करके वही पावर वो ब्रिक्स में ऐड करे। प्रेजेंटली हम लोग को जो देखने को मिला कनाडा के तरफ से, no doubt Canada five I group का एक मेंबर है। On the other side US को सब कुछ पता था और ब्रिक्स जैसे शुरू होने वाला था उससे पहले ही अपने तरफ से ये सब हम लोग को कनाडा के तरफ से देखने को मिला। तो India और कनाडा के बीच में जो टेंशन अभी ग्रो हो रहा है, हो सकता है कि ये ब्रिक्स को सोच के ही किया गया था। हो सकता है कि यूएस का अप्रोच है कि भाई कनाडा अगर इस तरह से कुछ अप्रोच करता है तो आगे जाके India के ऊपर प्रेशर रहेगा, जिस जिसकी वजह से मोदी जी आगे जाके ब्रिक्स को उतने एंटरटेन नहीं करेगा। मगर ऐसा नहीं हुआ, मोदी जी अपने तरफ से रशिया गए हैं, रशिया में अभी ब्रिक्स होने वाला है। ब्रिक्स में क्या होता है उसके लिए मैंने जैसे आपको कहा अलग से एक वीडियो आप लोगों के लिए बना दूंगा। इसके अलावा भी अगर देखें बहुत सारे ऐसे कंट्रीज है जो लोग ये जो एग्रीमेंट है इस एग्रीमेंट से खुश है। क्यों? क्योंकि आज के डेट में अगर देखा जाए बहुत सारा जो सप्लाई चेन है, जैसे कि हम लोग को पता है China का जो मेन इकोनॉमी है उसका एक्सपोर्ट से चलता है, ऐसे ही India धीरे धीरे मैन्युफैक्चरिंग का हब बनते जा रहा है। तो नो डाउट अगर India और China के बीच में कुछ प्रॉब्लम ना रहा तो डिफरेंट कंट्रीज जो ये गुड्स बाय करते हैं उन लोग को एक ऑप्शन मिल जाएगा, उन लोग को अपने तरफ से कंपटीशन मिल जाएगा बेटर चूज करने के लिए, कौन सा क्वालिटी बेटर है, कौन सा कहाँ जो सामान है वो चीपेस्ट मिल रहा है, according to that they will decide. आगे जाके अगर ये दोनों कंट्री में टेंशन ग्रो होता है तो उन लोगों का जो बिजनेस है वो भी इफेक्ट करता है। तो ऐसे बहुत सारा कंट्रीज है जिन लोगों के लिए अच्छा है, ऐसा बहुत सारे कंट्रीज है जिन लोगों के लिए आगे जाके ये एग्रीमेंट एक नेगेटिव है। तो होपफुली हम लोगों के लिए, मतलब इंडियन लोगों के लिए ये जो एग्रीमेंट है ये सही है, क्योंकि आगे जाके इससे India के जो बॉर्डर एरिया में टेंशन हो रहा था, मतलब India China के बॉर्डर एरिया में, वो हम लोगों को उस लेवल पे देखने को नहीं मिलेगा। अब बाकी बचा सिर्फ एक क्वेश्चन कि भाई ये जो एग्रीमेंट है ये कितना दिन रहेगा। नो डाउट अगर दोनों कंट्री में कोई एग्रीमेंट साइन होता है at that point of time दोनों कंट्री को वो फॉलो करना चाहिए, मगर एक कंट्री अगर उसको फॉलो नहीं करता तो डिफरेंट टाइप ऑफ आप अगर लीगल बोले या फिर कोई भी स्टेप दूसरा कंट्री ले सकता है। मगर China का कोई भी सामान का जैसे मैंने कहा कि गारंटी नहीं मिलता है, सामान कभी भी खराब हो सकता है, हो सकता है कि ये एग्रीमेंट भी ज़्यादा ना चले। On the other side presently जो जियोपॉलिटिकल मूवमेंट हो रहा है इसमें मुझे नहीं लगता कि China इतना जल्दी ये एग्रीमेंट को तोड़ेगा या फिर ये एग्रीमेंट को खराब करेगा। आज के डेट में China के लिए India का लद्दाख एरिया में जो इशू है या फिर अरुणाचल प्रदेश मतलब एलएसी में जो इशू है, ये अगर देखा जाए ये बहुत ही एक छोटा सा प्रॉब्लम है, इससे बहुत बड़ा प्रॉब्लम China के लिए वेट किया है। जैसे कि अगर आप ताइवान को ले ले, जैसे कि आप, आप यूएस को ले ले, आप प्रेजेंटली अगर आप देखें कि ईरान के ऊपर ऑलरेडी इसराइल कभी भी हमला कर सकता है। अगर ईरान के ऊपर हमला कर सकता है इसराइल तो इसराइल का नेक्स्ट टारगेट हो सकता है कि China, क्योंकि सुनने को मिला China ने अपने तरफ से different type of laser lights भेजा है, जो लेज़र लाइट्स आगे जाके ईरान को प्रोटेक्ट करेगा, जो मिसाइल्स इसराइल भेज सकते हैं, जो बैलिस्टिक मिसाइल्स के उससे। तो नो डाउट अगर ऐसा बात हुआ है तो ऑब्वियसली इसराइल का नेक्स्ट टारगेट China भी हो सकता है। तो China के लिए मेजर जो प्रॉब्लम है वो अलग है, वो अभी India पे फोकस नहीं करना चाहता है, वो चाहता है भाई India के साथ जो प्रॉब्लम है इसको हम लोग अभी पॉज कर देते हैं, एक एग्रीमेंट कर लिया, ये अभी शांत रहेगा, पाँच साल दस साल देख लेते हैं आगे जाके बाहर में क्या प्रॉब्लम होने वाला है, जो मेजर प्रॉब्लम है उस पर वर्कआउट करते हैं, उसको रिजॉल्व कर लेते हैं। फिर अगर लगेगा कि भाई हम लोग के पास कुछ काम बचा नहीं है, फिर आके हम लोग India वाला जो ये प्रॉब्लम है इसको फिर से हम लोग उखाड़ लेंगे। हो सकता है कि China यही करे, आगे जाके कोई गारंटी नहीं है, मगर एक्सपेक्टेड है आने वाले पाँच सालों में ये जो एलएसी का प्रॉब्लम है China के साथ, ये हम लोग को देखने को नहीं मिलेगा और ये एग्रीमेंट नो डाउट इसको रिजॉल्व करेगा। तो जो भी हो आज के डेट में अगर देखा जाए ये agreement one of the major improvement है geopolitics में, क्योंकि अगर हम लोग देखें आज के डेट में वेस्ट के लिए एग्जैक्टली ये करारा थप्पड़ है कि भाई आप लोग ये कर रहे हो, देखो हम लोग के साथ, हम लोग China का जो प्रॉब्लम है, एग्जैक्टली वेस्ट का क्या कॉन्सेप्ट है बोलिए तो वेस्ट का कॉन्सेप्ट है डिवाइड एंड रूल। अगर हम लोग पास्ट में देखें तो उन लोगों का एक ही था कि भाई India को डिवाइड करो फिर वहाँ रूल करो, आप लोग रिलीजियन के बेसिस में डिवाइड करो फिर रूल करो। और प्रेजेंटली ये जो मूवमेंट है, मतलब ये जो एग्रीमेंट में साइन हुआ, इसमें एग्जैक्टली ये जो डिवाइड है इसको फिर से ऐड कर दिया गया है और वेस्ट के अगेंस्ट में एक क्लीन एंड क्लियर मैसेज भेजा है कि भाई वो जो डिवाइड एंड रूल पॉलिसी आप लोग खेलते थे इतना सालों से, वो अभी हम लोग को पता चल गया और हम लोग वो करना नहीं चाहते, हम लोग ऐड हो गए। ऐसा नहीं कि हम लोग हर काम में ऐड हुए, हम लोग के बीच में एक एग्रीमेंट हुए, इस जिस एग्रीमेंट से जो प्रॉब्लम था हम लोग के बीच में, जो टेंशन था, वो हम लोग के बीच में घट गया है। आगे जाके क्या होगा ये कंप्लीटली डिपेंड करते हैं इन फ्यूचर। हो सकता है कि ब्रिक्स के बाद हम लोग को देखने को मिले India China या फिर India रशिया या फिर India China Russia के बीच में बहुत सारा एग्रीमेंट साइन हो, और अगर ऐसा होता है ये एग्जैक्टली एक्सपेक्टेड ही है, क्योंकि आगे जाके पुतिन को नो डाउट ब्रिक्स को सक्सेसफुल करना है। On the other side Putin को अभी अपना जो टीम मेंबर्स है उन लोगों को मजबूत करना है, उन लोगों के बीच में यूनिटी लाना है, और यही चीज़ हम लोग को ब्रिक्स में देखने को मिलेगा। तो होपफुली ये वीडियो आपको इंटरेस्टिंग लगा। अगर आपको ऐसे ही टॉपिक में और भी वीडियोस देखने हैं तो मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा मेरे YouTube channel that is Atanu Paul A T A N U space P L को जाकर subscribe कीजिए। बहुत सारे टॉपिक्स में बहुत सारे इंटरेस्टिंग वीडियोस आपको वहाँ देखने को मिलेगा। जो वीडियो आपको सबसे अच्छा लगता है मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा आपके लाइफ के जो स्पेशल पर्सन है उनके साथ शेयर कीजिए, क्योंकि इससे क्या होता है उनको आपका जो टेस्ट है एग्जैक्टली आपको क्या पसंद है, क्या देखना पसंद है, वो पता चलता है। ऑन द अदर साइड हम लोग जैसे जो क्रिएटर है, हम लोग का जो रोजी रोटी है वो भी चलता रहता है। नेक्स्ट वीडियो लेके मैं फिर से हाजिर हो जाऊंगा, और जब भी चैनल को subscribe करें जो बेल आइकन है उसमें क्लिक कर दीजिएगा, क्योंकि वीडियो डिफरेंट टाइम में आता है, आपके पास तुरंत नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। ये वीडियो देखने के लिए बहुत सारा धन्यवाद।